हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास सिक्स का Worksheet, Worksheet नंबर सिक्स और Worksheet है 14 October 2020 का। आज का हमारा टॉपिक है भोजन के घटक। तो बच्चों आज हम समझेंगे भोजन के घटक के बारे में। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं Worksheet नंबर सिक्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो बच्चों कार्यपत्रक छः विज्ञान का कार्यपत्रक है। यहाँ आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ आपको आपके कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। आज का हमारा टॉपिक है भोजन के घटक। आज हम जानेंगे किसके बारे में? भोजन के घटक के बारे में। तो यहाँ देखिए, तो बच्चों सबसे पहले हम जानेंगे विटामिन के बारे में। विटामिन बहुत ही कम मात्रा में लेकिन हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है। यहाँ देखिए, विटामिन हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कई प्रकार के vitamin, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ये सारी विटामिन्स हमारे लिए बहुत ही आवश्यक हैं। इसमें से प्रत्येक विभिन्न खाद्य पदार्थों में पाया जाता है। अब जैसे यहाँ देखिए बच्चों, विटामिन दिया हुआ है, विटामिन के स्रोत दिए हुए हैं और इन विटामिनों का कार्य क्या होता है यह भी दिया हुआ है। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं। विटामिन ए, विटामिन ए किसमें पाया जाता है? गाजर, आम, जिगर, कॉड लीवर ऑयल, इन सारी चीज़ों में विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसका कार्य क्या है? इससे आँखों की रोशनी बढ़ती है, हमारे बाल और त्वचा जो हैं वह अच्छे होते हैं। तो किसकी वजह से? विटामिन ए की वजह से। तो हमें विटामिन ए का सेवन करना चाहिए ताकि हमारे आंखें, हमारे बाल और त्वचा अस्वस्थ रहें। उसके बाद विटामिन बी, विटामिन बी किन किन चीज़ों में पाया जाता है? तो ईस्ट, मांस, मछली, दूध, हरी सब्जियां, इन सब में विटामिन ई भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और इसका कार्य क्या है? यह हमारे मांसपेशियों एवं तंत्रिकाओं के लिए, ये हमारे मांसपेशियों और तंत्रिकाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। साथ ही यह क्या करता है? उसे ग्रोथ करने में हमारी मदद करता है, यानी वृद्धि के लिए भी आवश्यक होता है।
विटामिन सी, विटामिन सी नींबू में पाया जाता है। नारंगी यानी खट्टे फलों में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। आंवला, अमरूद, टमाटर, इन सब में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अब देखिए, विटामिन सी अगर हमारे शरीर में होगा तो वह हमारे लिए क्या करेगा? वह हमारे दांत और मसूड़ों को स्वस्थ रखेगा और हमारे शरीर में रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखेगा। कोई भी रोग हमारे ऊपर जल्दी से अटैक नहीं करेगा, क्योंकि विटामिन सी उससे क्या करता है? उससे हमारे शरीर की रक्षा करता है। अब देखिए विटामिन डी, विटामिन डी किसमें पाया जाता है? तो दूध, जो रोज़ हम सुबह और रात को सोते वक्त पीते हैं, उसमें पाया जाता है विटामिन डी। तो हमें सुबह और रात को सोते वक्त दूध अवश्य पीना चाहिए और दूध पीने के बाद ब्रश अवश्य करना चाहिए ताकि हमारे दांत भी स्वस्थ रह सकें। मक्खन, मक्खन में भी विटामिन डी पाया जाता है। कॉड लीवर ऑयल, इसमें भी विटामिन डी होता है। जब हम सर्दियों में धूप का सेवन करते हैं तो धूप में भी हमें विटामिन डी मिलता है। तो देखा बच्चों, vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी, ये सभी हमारे लिए बहुत आवश्यक है। अब देखिए विटामिन डी का कार्य क्या-क्या है। कैल्शियम का उपयोग करके हड्डियां और दांत मजबूत हो जाते हैं। अब देखिए, जो बच्चे विटामिन डी से भरपूर भोजन खाते हैं उनके शरीर की जो हड्डियां होती हैं वो बहुत ही मजबूत होती हैं और साथ में जो हमारा दांत होता है वह भी बहुत मजबूत होता है। तो कैसे होता है? विटामिन डी की वजह से। तो हमें दूध सुबह शाम पीना चाहिए, साथ ही मक्खन भी खाना चाहिए, लेकिन अत्यधिक नहीं, बहुत ही कम मात्रा में। और सुबह सुबह का धूप अवश्य लेना चाहिए। चलिए बच्चों, अब हम खनिज लवण के बारे में जान लें कि किस प्रकार खनिज लवण हमारे लिए आवश्यक है। अब यहाँ देखिए, हमारे शरीर को बहुत कम मात्रा में इनकी आवश्यकता होती है। किनकी? खनिज लवण की। वे शरीर के विभिन्न भागों के निर्माण और जीवन की विभिन्न प्रक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं। इनसे क्या होता है? हमारा शरीर जो है वह वृद्धि करता है, विकास करता है। वे पौधों से मिलने वाले खाद्य पदार्थ और पशुओं से मिलने वाले खाद्य पदार्थ दोनों से प्राप्त किए जाते हैं। पौधे मिट्टी से खनिज अवशोषित करते हैं, पशु पौधों से भोजन प्राप्त करते हैं। इसीलिए पशु से मिलने वाले खाद्य पदार्थों में भी खनिज होता है। अब देखिए खनिज, कैल्शियम।
कैल्शियम किन किन चीज़ों से मिलता है? तो जो दूध हम पीते हैं उस दूध से हमें कैल्शियम मिलता है और हरी सब्जियां खाने से हमें कैल्शियम मिलता है और ये कैल्शियम हमारे हड्डियों और दांतों के निर्माण में हमारी मदद करता है। उसके साथ ये रक्त के थक्का जमने में भी मदद करता है। जिसके शरीर में बच्चों कैल्शियम की कमी होती है उसका जो ब्लड है वो क्लॉट नहीं होता, यानी थक्का नहीं जमता और बहुत अगर कहीं भी चोट लग जाता है या कट जाता है, अत्यधिक मात्रा में रक्त जो है वह बहता ही रहता है। क्यों बहता है? कैल्शियम की कमी की वजह से बहता है। अब देखिए फास्फोरस, फास्फोरस किन चीज़ों में मिलता है? तो जो लोग मांस का सेवन करते हैं, मछली का सेवन करते हैं और अंडे का सेवन करते हैं, यानी जो मांस खाता है, मछली खाता है या अंडा खाता है, उससे उनको क्या मिलता है? फास्फोरस। फास्फोरस का काम क्या है? हड्डियों एवं दांतों का निर्माण करना। और कैल्शियम भी क्या करता है? हड्डियों एवं दांतों का निर्माण करता है। अगला हमारा है आयरन। आयरन किन किन चीज़ों में मिलता है? लीवर, मांस, हरी सब्जियां। जो लोग नॉनवेज खाने वाले हैं वो आयरन लीवर और मांस से ले सकते हैं और जो लोग वेजिटेरियन हैं वो हरी सब्जियों से आयरन प्राप्त कर सकते हैं। आयरन का कार्य क्या होता है? तो देखिए, आयरन शरीर में रक्त निर्माण के लिए आवश्यक होता है। रक्त का निर्माण किससे होता है? आयरन से होता है। अगला हमारा है आयोडीन। आयोडीन का स्रोत क्या है बच्चों? तो समुद्री खाद्य पदार्थ जो है उसमें भरपूर मात्रा में आयोडीन पाया जाता है। आयोडीन युक्त नमक से भी आयोडीन की आवश्यकता को पूरा किया जा सकता है। अब आयोडीन की आवश्यकता क्यों है? तो शरीर की वृद्धि के लिए आयोडीन आवश्यक है। तो बच्चों, हमने खनिज लवण के बारे में जान लिया, हमने विटामिन के बारे में जान लिया। विटामिन में अभी हमने vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी के बारे में जाना है। अगले Worksheet में, अगले कार्यपत्रक में हम विटामिन ई और विटामिन के के बारे में भी जानेंगे। चलिए अब देखते हैं कि कार्यपत्रक में क्या कार्य दिया गया है। यहाँ देखिए बच्चों, आइए हम अभ्यास करें। हमें क्या करना है? अभ्यास। पहला हमारा प्रश्न है, हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने के लिए आवश्यक विटामिन बताइए। तो अभी हमने पढ़ा था विटामिन डी जो है वह क्या करता है? हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Vitamin D. यहाँ देखिए बच्चों, आंसर मैंने यहाँ लिख दिया है, विटामिन डी हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है।
अगला प्रश्न हमारा है, विटामिन सी हमारे दांत और मसूड़े को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। कौन मदद करता है? तो विटामिन सी। यहाँ देखिए, हमने अभी विटामिन सी के बारे में पढ़ा था। विटामिन सी का क्या काम है? यह दांत और मसूड़े को स्वस्थ बनाए रखता है। तीसरा प्रश्न हमारा है, समुद्री भोजन में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो बच्चों, समुद्री भोजन में आयोडीन पाया जाता है। चौथा प्रश्न है, गाजर खाने से आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने में कैसे मदद मिल सकती है? बच्चों, गाजर में विटामिन ए पाया जाता है और विटामिन ए जो है वह हमारे आंखों के लिए बहुत ही आवश्यक है, इसीलिए गाजर खाना बहुत ही ज़रूरी है। इससे हमारे आंखों की रोशनी बढ़ेगी। अगला प्रश्न हमारा है, हमें कैल्शियम की आवश्यकता क्यों होती है? तो बच्चों, कैल्शियम की आवश्यकता दांतों और मसूड़ों को स्वस्थ रखने के लिए होता है। और देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, यदि आप मछली, मांस और अमरूद खाते हैं तो आप इन खाद्य पदार्थों से कौन से विटामिन प्राप्त करते हैं? तो बच्चों, जब हम मछली और मांस खाते हैं तो उससे हमें विटामिन बी मिलता है और जब हम अमरूद खाते हैं तो उससे हमें विटामिन सी मिलता है। तो बच्चों, ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। Worksheet आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें। तो मिलते हैं बच्चों अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।